नमस्कार, मैं हूं आपके साथ shrishti श्रीवास्तव। रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन के मालिक मुकेश अंबानी के बेटे Anant Ambani उस वक्त बहुत चर्चा में आए थे जब उनकी सगाई वीरेन मर्चेंट की बेटी राधिका मर्चेंट से हुई थी। हर तरफ इनकी सगाई की तस्वीरों ने खूब सुर्खियां बटोरी थी और अब एक बार फिर से Anant Ambani चर्चा में आए हैं, जहां उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसकी वजह से वो बहुत ट्रोल भी हो रहे हैं। चलिए आपको ही बताते हैं कि ऐसा क्या हो गया है जिसके कारण Anant Ambani ट्रोल हो रहे हैं। दरअसल Anant Ambani का एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा है। वीडियो में किसी का बर्थडे सेलिब्रेट किया जा रहा है, टेबल पर केक रखा हुआ है और Anant Ambani के साथ एक बुजुर्ग व्यक्ति खड़ा है। अब ये सब तो वीडियो में नॉर्मल था, लेकिन आगे वो बुजुर्ग व्यक्ति Anant Ambani के पैर छूता है और Anant Ambani उनका पीठ थपथपाते हैं। वो व्यक्ति Anant Ambani के पिता की उम्र के थे। व्यक्ति फिर हाथ जोड़ते हैं और Anant Ambani उसे केक खिलाते हैं। इस वीडियो को एक व्यक्ति ने पोस्ट किया है और लिखा है, अपने जन्मदिन पर बड़े बुजुर्ग अपने से छोटों का आशीर्वाद लेते हुए Anant Ambani को भी एक बार सोचना चाहिए कि बड़ों का सम्मान कैसे होता है। ये है पैसों की ताकत। अब दावा किया जा रहा है कि इस बुजुर्ग का जन्मदिन था और उल्टा वो बुजुर्ग Anant Ambani के पैर छू रहा था, जिस पर जनता उन्हें ट्रोल कर रही है और खूब सुना रही है। जैसे एक यूजर ने तंज कसते हुए लिखा है, संस्कार चले जाते हैं अमीरी के साथ। दूसरे यूजर ने लिखा है, नौकर और मालिक का अंतर दिख रहा है, गुलामी जिनके आचरण में हो उनका क्या हो सकता है। एक और यूजर ने लिखा है, ये पैसे की ताकत कैसे हो गई, ताकत तो बलवान बनाती है, ये तो पैसे की कमजोरी है क्योंकि वो आपको भीतर से कमजोर कर रहा है, आपके संस्कार मर रहे हैं। एक और यूजर ने लिखा है, कलयुग में जिसके पास पैसा है वही एल्डर है। एक और यूजर ने लिखा है अपनी राय देते हुए, शेमफुल, पैसे है तो इज्जत करना भी आना चाहिए, that man may be poor but still an elder. तो इस कारण से Anant Ambani को लोग ट्रोल कर रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें, कुछ दिनों पहले ये बहुत चर्चा में आए थे मुकेश अंबानी और नीता अंबानी के बेटे Anant Ambani और वीरेन मर्चेंट की बेटी राधिका मर्चेंट की सगाई धूमधाम से हुई थी। जल्द ही दोनों शादी के बंधन में भी बंधने वाले हैं। फिलहाल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।